तू ही सागे, तू ही सागे है तू ही किनारा डूंडता है तो किसका सहारा गुजुराती साहित्य परिशत बहु जुनू अले बहु जानितु संस्तान एमना मुखपत्र परबना नवेंबर ओग्रिस्षो सक्ट्यो तेरना अंक मा थी एक रत्न समान अभ्यास लेक चड़ेओ अन्य ते वाँची ने धन्य धन्य थाई जवाईओ रुदे बोले उठियू वाँ परिशन, वाँ परब कोई अस्तरनी गरजवगर ज्यारे सर्जन प्रकाशित थाई चे त्यारे ए मुखपत्रनू ने साहित्यनू स्तर उजकाई चे पोतानी ओडखने सदा अच्छती करवामा मग्न रहला वल्लब विद्यानगर ना प्राध्यापक शास्त्री जयंद्र दवे श्री वालमिकी रामायर ना सगन अभ्यास पची जे अभ्यास लेख करी रहा चे तेनू शिर्षक छे वालमिकी नी वाणी विशे नी विभावना बहुँज उन्डान भर्या लेख माती ए जानी ने सानन्द आश्चरिय थयूं के श्री रामचंद्र जी ये हनुमान जी ने साम्ड़ी ने वक्ता अने वाणी नो अनुबंध लक्ष्मन जी पासे वग्णव्यों छे कवी वाणी द्वारा प्रगट ठता केवा प्रकार्ना वर्तन ने उत्तम माने छे तेनु स्पष्ट अने सचोट निरुपन तो छेज किश्किंदा कांड मा भगवान रामचंद्र जी अने पवनकुमार हनुमान जी नी प्रथम मुलाकात प्रसंग मान टपस्विना वेशे फर्ताब्य भाईयों पासे टपस्विना वेश्मा जवानु हनुमान जी उचित समझे छे प्रारम बेज हनुमान जी अनुष्टु पचंदमां 36 पंक्तियों मां एक वक्तिय वया एवी कुशल ताथी रजू करे छे के ते अबुद्धि मतां वरिष्ठां होवानी वाक्पति रामचंद्र जी ने प्रतिती थाई जाए छे हनुमान जीनु संभाषन साम्दी ने रामचंद्र जी बहु प्रसल नता थी निकट उभेला लक्ष्मन ने कहे छे लक्षमन आँ हनुमान तो वाड करवानी रीतना भारे मर्मगन चे माटे तु एनी साथे मतूर वाणी मा वारता लाब कर हनुमान जीनी वाणी अने तेमणे आपेल वक्तवयनी वाणी नी प्रशंसा रूपे वाणी एटले शूं ने वाणी केवी होवी जोहिए आदी स्वरूपनु निरूपन करता लक्ष्मन जीने कह्यूं नूनम् व्याक्रणम् कृष्ट्यन नयनेन बहुदार शृतम् बहु व्याहार तानेन नकिंचित पशब्दितम् एवं फलित थाई छे केमने समग्र व्याक्रण श्रास्त्र नो अनेक वार घ्यास कर्यों छे कारण के अधार श्लोक बोलवा छताएं एमने क्याएं नजीवी पन बूल करी न थे वानिना श्रास्त्रमा जेमने रस्ट छे तेमने माटे आश्लोक विशेश विचारणिय छे नमुखे नेत्रोश चापी ललाटे च ब्रुवोस्त था अन्येश्वपी च सर्वेशू दोशह संवीहित क्वचित लक्षमार के जोयूं संभाशन वक्ते है हनुमाज जीना मुख ललाट ब्रहमर कथा अन्य कोई पन अंगमा थी कोई दोश प्रकट थयो हो एव जनातो ना थी अहीं देखिते नितेज कवी वाग्वेवारमा भावभंगी एटले के पोस्चर हलन्चलन एटले के मुवमेंट अंगभंगी एटले जेस्चर मुख मुद्रा एके फेशियल एक्स्प्रेशन जेवां दृष्य प्रतिको प्रत्यायन एटले के कोम्युनुकेशन नी प्रक्रियामा कथनना संवाद ने वधू अर्थ सबर तेमज अर्थ पूर्ण बनावनारा होई चे ए बाबतनो उल्लेक करे चे वाणीना सिध्धान तोनू व्यापक निरूपन करता रामचंदर जी जे कहे चे तेने आ रीते तारवी शकाए एक, संक्षेप अने स्पष्ट दा बे मुख्य बाबतों छे अर्थेव के लांबू लांबू अने गोड़ गोड़ बोलीने कथनने गुच्वी मारवूं ए वक्ताना वाणी कवशल्यनी उनप छे बे, पोते जे काई बोले तेना अर्थक ग्रहन मां ग्रहीता आने कशी तकलिफ न पड़े अर्थनों अनर्थ न करी बेसे पोते जे काई केवा मागे छे एज ते समझे ए जोवानी जवाबदारी वक्तानी छे त्री जूं, बोलती वक्ते वाक्य संबंधी नियमन नों पालन करवान होई छे वाक्याने गम्मे ते रिते तोडवानी खोकी जग्याय अटकवा थी के तुटक तुटक बोलवा थी बोलतां बोलतां वच्चे विचार माँ पड़ी जवा थी ग्रहन करनारने तकलीफ पड़े छे चोथूं, अवाजनी मात्रा माँ सम्तुला ज़ाडवानी छे धिमे थी के अस्पष्टता थी बोलवू अत्वा खोब मोटे थी बोलवू युग्यना थी मध्यम स्वर्थी वट्टां वक्ताने शोतानी वच्चेना अंतरनों ख्याल राकी ने वट्टां शोतानी मानसिक वईनों ख्याल करी ने बोलवू जोई ये एक जवाक्यमा कहे छे के संसकार अने क्रमती संपन्न अदभूत अविलंबित तटा रुदैने आनंद आपनारी कल्यान मई वाणिन उच्चारण करे ते निपून वक्ता छे पार्शाला पद्धती थी संस्कृत साहित्य तटा स्वाध्ययन पद्धती थी हिंदी भाषा साहित्य गुजराती भाषा अंग्रेजी भाषा तटा पश्चिम नो तत्वग्नान तटा हिंदु तत्वग्नान मा अद्वेईत वेदानत नो सगन अभ्यास करी रामायन प्रविन परिक्षा उतीरन करनार शास्त्री जयंद्र दवेजी जीवन ना संध्याकाले आ लेक लखीने पोताना गुरू अउदुत माहराज रंग अउदुत माहराज ना नाम स्मरण थी पर अपने और पण करे छे अने एम दो प्रसाद आपना सुधी पोंचे छे तू ही सागे है तू ही किनारा रूंडता है तो किसका साहारा रूंडता है तो किसका साहारा